कोटा हिसार एक्सप्रेस ट्रेन का सिरसा तक हुआ विस्तार, पहली बार भट्टू कलां पहुँचने पर हुआ भव्य स्वागत। कोटा हिसार एक्सप्रेस रेल सेवा का सिरसा तक विस्तार हो गया है, जिसका शनिवार को संचालन शुरू कर दिया गया। इस ट्रेन के पहली बार भट्टू कलां पहुँचने पर शनिवार को भट्टू कलां ब्लॉक समिति वाइस चेयरमैन बंसीलाल बिगासरा के नेतृत्व में यहां स्वागत समारोह का आयोजन किया गया। ट्रेन चालकों को माला पहनाकर उनका भव्य सम्मान किया गया। 9 मार्च को सिरसा रेलवे स्टेशन से ट्रेन रवाना हुई। बता दें कि उत्तर पश्चिम रेलवे बीकानेर मंडल पर संचालित कोटा से प्रस्थान करने वाली यह गाड़ी हिसार स्टेशन से सुबह ग्यारह बजकर पैंतालीस मिनट पर रवाना होकर बारह बजकर तेरह मिनट पर मंडी आदमपुर आगमन व बारह बजकर पंद्रह मिनट पर प्रस्थान करेगी। बारह बजकर उनतीस मिनट पर भट्टू कलां स्टेशन पर आगमन होगा और बारह इकतीस पर प्रस्थान कर दोपहर एक बजकर दस मिनट पर सिरसा पहुंचेगी। इसी के साथ यह ट्रेन वापसी में सिरसा से प्रस्थान करते हुए शाम चार बजकर पंद्रह मिनट पर रवाना होकर भट्टू कलां स्टेशन पर चार बजकर अड़तालीस मिनट पर आगमन व चार बजकर पचास मिनट पर इसका प्रस्थान होगा। मंडी आदमपुर स्टेशन पर पाँच बजकर छह मिनट पर आगमन और पाँच बजकर आठ मिनट पर प्रस्थान तथा हिसार स्टेशन पर यह पाँच बजकर पैंतालीस मिनट पर आगमन और पाँच बजकर पचपन मिनट पर इसका प्रस्थान यह गाड़ी करेगी कोटा के लिए। कोटा हिसार कोटा एक्सप्रेस ट्रेन को सिरसा तक बढ़ाया गया है। इसी के साथ ही कोटा हिसार के मध्य की समय समय सारणी में कोई परिवर्तन नहीं किया गया है। इस ट्रेन के चलने से खाटू श्याम जी जाने वाले यात्रियों के लिए यह ट्रेन वरदान साबित होगी, जिसके चलते यहाँ पर लोगों में खुशी का इजहार किया और इस अवसर पर अनेक लोग मौजूद रहे। गांव बनगांव में ट्रांसफार्मर से तेल व अन्य सामान चोरी, मामला दर्ज। गांव बनगांव में एक ट्रांसफार्मर से तेल व उसका सामान चोरी हो गया। शनिवार को मिली जानकारी अनुसार विद्युत उपभोक्ता मैना देवी की शिकायत पर विद्युत निगम ने जांच करते हुए अपनी रिपोर्ट पुलिस को दी है। पुलिस ने निगम उपमंडल अधिकारी की शिकायत पर अज्ञात व्यक्ति के खिलाफ विद्युत अधिनियम धारा 136 के तहत मामला दर्ज कर जांच शुरू की है। मैना देवी निवासी बनगांव के नाम से विद्युत कनेक्शन के लिए यहां ट्रांसफार्मर लगाया था। रात्रि को अज्ञात व्यक्ति ने ट्रांसफार्मर का तेल व अन्य सामान चुरा लिया। विभागीय अनुसार इसकी कीमत एक लाख ग्यारह सौ रुपये है। पुलिस ने शिकायत के आधार पर मामला दर्ज कर जांच शुरू कर दी है। भट्टू कलां राजकीय महाविद्यालय में NSS शिविर के तीसरे दिन मतदाता जागरूकता रैली का हुआ आयोजन। राजकीय महाविद्यालय भट्टू कलां द्वारा प्राचार्य प्रोफेसर सुभाष सिहाग की अध्यक्षता में संचालित हो रहे महिला व पुरुष NSS इकाई के सात दिवसीय शिविर के तीसरे दिन शनिवार को मतदाता जागरूकता रैली का आयोजन किया गया। महिला इकाई एवं पुरुष इकाई को राष्ट्रीय निर्वाचन आयोग के स्वीप प्रोग्राम के अंतर्गत महाविद्यालय के निर्वाचन प्रकोष्ठ के प्रभारी राजेंद्र सेवदा द्वारा मतदाता जागरूकता विषय पर विस्तृत व्याख्यान दिया गया, जिसमें उन्हें बिना किसी प्रलोभन में आए बगैर मतदान करने की शपथ भी दिलाई गई। इसके पश्चात महिला इकाई ने प्रतापनगर व माजरा मंडी में तथा पुरुष इकाई ने गाँव भट्टू कलां में मतदाता जागरूकता रैली निकालकर लोगों को मतदान के अधिकारों तथा मतदान के महत्व के बारे में जागरूक किया। इसके साथ ही दोनों इकाइयों ने डोर टू डोर कैंपेन के तहत लोगों को घर घर जाकर मतदान हेतु प्रेरित किया। सायंकालीन स्तर में स्वयंसेवकों के बीच पिट्ठू, रुमाल तथा क्रिकेट मैच का आयोजन किया गया एवं पुरुष इकाई में सांस्कृतिक गतिविधियाँ करवाई गई। शिविर का संचालन NSS अधिकारी अमित कुमार, महिला इकाई प्रभारी विजय वीर गोदारा, सह संयोजिका डॉक्टर कीर्ति चौधरी द्वारा किया गया। रतिया में श्री मनोकामनी दुर्गा मंदिर में हर्षोल्लास से मनाया गया महाशिवरात्रि पर्व। रतिया के पुराना बाजार स्थित श्री मनोकामनी दुर्गा मंदिर में शुक्रवार देर रात्रि से प्रातः शनिवार को महाशिवरात्रि का पर्व मनाया गया। इस अवसर पर कावड़ियों ने गंगा जल शिवलिंग पर चढ़ाया और माथा टेक कर आशीर्वाद लिया। मंदिर कमेटी के प्रधान मदनलाल जिंदल, संचालक रविंद्र सूद, उप प्रधान आत्म शर्मा, पार्षद सोनू जिंदल, सुरेंद्र सूद, विजय बंसल तथा अन्य कार्यकारिणी सदस्यों ने सभी कावड़ियों का स्वागत किया और गंगाजल अर्पित करने के बाद सभी कावड़ियों को कमेटी की तरफ से फलों का प्रसाद वितरित किया गया व स्मृति चिन्ह देकर उन्हें सम्मानित किया गया। मंदिर कमेटी के प्रधान मदन मदन लाल जिंदल ने बताया कि महाशिवरात्रि का पर्व हर साल मंदिर कमेटी द्वारा धूमधाम से मनाया जाता है। उन्होंने बताया कि कमेटी द्वारा मंदिर में कावड़ लेकर पहुँचे शिव भक्तों का भव्य स्वागत किया गया। साथ ही यहाँ मौजूद सैकड़ों श्रद्धालुओं ने शिव भक्तों के सम्मान में हर हर महादेव हर हर गंगे के नारे भी लगाए। उन्होंने बताया कि मंदिर कमेटी द्वारा शिव भक्तों के साथ साथ लोगों के लिए लंगर की भी व्यवस्था की गई थी। रतिया शहर के सभी वार्डों के विकास के लिए 5.30 करोड़ रुपए की लगाए टेंडर, विधायक लक्ष्मण नापा। रतिया शहर में गलियों के निर्माण का कार्य शुरू हो गया है, जिसके तहत शनिवार को विधायक लक्ष्मण नापा ने वार्ड नंबर पाँच में नारियल फोड़कर कार्य करवाने की शुरुआत की। विधायक लक्ष्मण नापा ने कहा कि शहर के सभी सत्रह वार्डों में 5.30 करोड़ की लागत से विकास कार्य करवाने के लिए टेंडर लगाए गए हैं। विधायक लक्ष्मण नापा ने कहा कि वे मुख्यमंत्री मनोहर लाल के मार्गदर्शन में शहर के विकास को लेकर निरंतर प्रयासरत हैं और आने वाले समय में निश्चित ही शहर की दिशा और दशा बदलेगी। उन्होंने कहा कि पार्षदों के सहयोग व लोगों के तालमेल के साथ रतिया शहर की छोटी बड़ी समस्याओं का समाधान करते हुए विकास के नए रास्ते तलाश कर उसे मुकाम तक पहुंचाने का प्रयास निरंतर जारी रहेगा। उन्होंने पार्षदों को कहा कि अपने अपने वार्ड का खुद ही शुभारंभ कर काम शुरू करवाना सुनिश्चित करें। नहरी वाटर वर्क्स का कार्य शुरू हो गया है। जिस भी वार्ड में गली बनवानी है, उसमें पहले पीने के लिए पानी की पाइपलाइन डलवा कर गली बनवाएं। इस अवसर पर जिला अध्यक्ष बलदेव सिंह ग्रोहा, पंचायत समिति चेयरमैन केवल कृष्ण मेहता, नगर पालिका प्रधान प्रीति खन्ना, नगर पालिका वाइस चेयरमैन जोगिंदर नंदा, नगर पालिका सचिव पंकज जून, पूर्व युवा मोर्चा प्रधान प्रवीण जंदेल, पार्षद हरबंस कौर, गुरप्रीत हैप्पी, प्रतिनिधि हरमेश शर्मा, एम ई सुमेर सिंह, जसवीर ठेकेदार, अशोक कटारिया, सुखदेव सिंह, बगीचा सिंह, सुरेंद्र सूद, भारत भूषण गोयल सहित अन्य अधिकारी व नागरिक मौजूद रहे। नागपुर में महिला एवं बाल विकास विभाग द्वारा कार्यक्रम का हुआ आयोजन। महिला एवं बाल विकास विभाग द्वारा शनिवार को नागपुर में बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ व खेल खेल में पोषण भी पढ़ाई भी कार्यक्रम का आयोजन किया गया। इस दौरान कार्यक्रम की अध्यक्षता स्नेहलता सुपरवाइजर द्वारा की गई, जिसमें मुख्य अतिथि के तौर पर गांव की सरपंच श्रीमती अनिता रानी ने शिरकत की और वहां पर मौजूद लोगों को अपने बच्चों को गांव के आंगनबाड़ी केंद्रों में भेजने के बारे में जागरूक किया गया। कार्यक्रम में आसपास की साफ सफाई के बारे में चर्चा की गई। सुपरवाइजर द्वारा वहां पर मौजूद लोगों को विभाग द्वारा चलाई जा रही विभिन्न प्रकार की स्कीमों के बारे में, जैसे पोषण भी पढ़ाई भी, प्रधानमंत्री मातृत्व वंदना योजना, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ की विस्तार पूर्वक जानकारी दी और रेसिपी कंपटीशन करवाया गया। कार्यक्रम में विजेताओं को इनाम दिया गया। इसके साथ ही वहां पर मौजूद लोगों को सरकार के पोषण पखवाड़ा के बारे में भी बताया गया कि सरकार द्वारा मार्च महीने में पोषण अभियान के तहत पोषण पखवाड़ा मनाया जाता है, जिसके तहत हर रोजाना पोषण पर अलग अलग एक्टिविटी करवाई जाती है, जैसे कि पोषण भी पढ़ाई भी, पोषण वाटिका, पर्सनल हाइजीन जैसे कार्यक्रम का आयोजन प्रतिदिन किया जाता है। इस कार्यक्रम के दौरान गांव की सरपंच, पंच महिलाएं, आंगनवाड़ी वर्कर और रॉकेट लर्निंग से रोहताश कुमार व ग्रामीण मौजूद रहे।